Welcome to swami vivekanand institute and मेरा नाम है नाज़मीन और आज के इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे Child Development and Pedagogy के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट PYQs जो बार बार रिपीट होते हैं एग्जाम में उसकी। अच्छा, इस सीरीज को शुरू करने के पीछे मकसद क्या है, इस सीरीज को स्टार्ट करने के पीछे मोटिव क्या है वो समझिएगा। आपको याद है जब भी हम लोग किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करते हैं तो उसके लिए सिलेबस और PYQs मस्ट होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे से आपको जो आने वाली दिसंबर वाली एग्जाम है उसमें बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी, क्योंकि जितने भी रिपीटेड क्वेश्चन हैं और उनमें जितने भी कॉन्सेप्ट पूछे गए हैं वो सबका आइडिया आपको इसके थ्रू हो जाएगा। और इसके थ्रू आप इसको एक एक बार देख लेंगे, इसमें मैं पूरा एनालिसिस करके आपको बताऊंगी कि कौन से टॉपिक से किस तरह से क्वेश्चन फ्रेम हुए हैं, तो डेफिनेटली ये आपको आपके एग्जाम में हेल्प करने वाला है, ठीक है। तो इस सीरीज को पूरा अच्छी तरीके से फॉलो कीजिएगा, ठीक है। तो बिना किसी डिले के हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से, ठीक है। चलिए, सबसे पहले वाला क्वेश्चन है कि आपका सबसे पहले क्वेश्चन है, after getting hurt during a play activity Rohan started crying. Seeing this his father responded, don't behave like girls, boys don't cry. This statement by the father, ठीक है। मतलब आपको एक सिचुएशन दी है, उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग आपसे फिर कॉन्सेप्ट पूछा जाएगा। देखिए, सीडीपी को डील करने का सबसे सही तरीका ये होता है कि आपकी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी इतनी अच्छी होनी चाहिए कि उस कॉन्सेप्ट के बेस पे अगर आपसे कुछ और पूछ लिया जाए तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपने सर्टेन टॉपिक पढ़े, उनको समझे, वहीं पे बात खत्म हो गई। इसलिए मैं जब सीडीपी पढ़ाती हूँ तो आपको बार बार बोलती हूँ कि सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लैरिटी नहीं, कॉन्सेप्ट के एप्लीकेशन भी आपको पता होना चाहिए। इसलिए सीडीपी को समझना है, जानना है तो आसपास सब चीज़ें देखते हुए चलिए कि जो कुछ भी कॉन्सेप्ट है वो हमारे आसपास के लोगों पे किस तरह से अप्लाई कर रहे हैं। मतलब आपके कॉन्सेप्ट की आपको सेंस भी बनना चाहिए। बात समझ आ गई? चलिए, हिंदी में अगर पढ़ेंगे तो यह है कि एक खेल क्रिया के दौरान चोट लगने पर मोहन रोने लगा। ये देखकर उसके पिता ने कहा, लड़कियों की तरह व्यवहार न करो, लड़के रोते नहीं है, पिता ने बोला। ठीक है, होता है ना ऐसा, बोलते हैं, आपने भी सुना होगा, अगर स्पेशली बॉयज होंगे तो उन्होंने सुना होगा कि इस तरह से क्या लड़कियों की तरह हरकतें कर रहा है, क्या लड़कियों की तरह रोने बैठ गया, क्या लड़कियों की तरह उठ रहा है बैठ रहा है, ठीक है ना, ऐसा बोलते हैं ना, ठीक है। तो ये इस तरह की है। तो ये चीज जो है वो क्या है, जो पिता का कथन है वो क्या है, उसके बारे में बात करें, ठीक है। चलिए, मैं आपको एक सेकंड, एक मिनट का टाइम दे रही हूँ, आप देखिए दोनों साइड, देखने के बाद में मुझे बताइएगा इसका आंसर क्या है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। ऑप्शन देखिए इसके, इसका पहला ऑप्शन है आपके पास में रिफ्लेक्ट जेंडर स्टीरियोटाइप, ठीक है, हिंदी में बोलेंगे तो लैंगिक रूढ़िवादिताओं को दर्शाता है, ठीक है। दूसरा है चैलेंजेस जेंडर स्टीरियोटाइप, ठीक है, लैंगिक रूढ़िवादिताओं को चुनौती देता है। रिड्यूस जेंडर बायस, मतलब लैंगिक भेदभाव को कम करता है। चौथा है प्रमोट्स जेंडर इक्वालिटी, लैंगिक समानता को बढ़ावा देता है। अब जो प्रश्न है उसके हिसाब से इसका आंसर सोचने की कोशिश कीजिए कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है, सोचिए क्या होगा। देखिए अगर हम पहले वाले की बात करें, रिफ्लेक्ट जेंडर स्टीरियोटाइप, लैंगिक रूढ़िवादिताओं को दर्शाता है। स्टीरियोटाइप क्या होता है? स्टीरियोटाइप है मतलब कि जो समाज किसी पर्टिकुलर चीज के लिए, पर्टिकुलर पर्सन के लिए, पर्टिकुलर जेंडर के लिए जो धारणाएं आपके दिमाग में बिठा देता है या जो धारणाएं शुरू से चली हुई आ रही है, वो हो गई रूढ़िवाद। भले उसमें सच्चाई हो ना हो ये नहीं पता, ठीक है, क्लियर बात समझ आई। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम लोगों को सिखाया जाता है कि ये जैसे एक एग्जाम्पल यहीं पे आ गया आपके सामने कि लड़कों के दिमाग में हमेशा ये बात डाली जाती है कि उनको स्ट्रोंग होना होता है, वो इमोशन शो नहीं कर सकते, वो रो नहीं सकते, ठीक है, वो खुल करके हंस नहीं सकते, ठीक है ना, कुल मिला के ये वाली बातें होती। तो ये सब ऐसा कुछ नहीं होता। क्यों लड़के इंसान नहीं है क्या, उनके इमोशन नहीं होते? सबके होते हैं, ह्यूमन बीइंग है, इमोशन है, क्यों नहीं रो सकते भाई, है ना। आपने सुना होगा मर्द को दर्द नहीं होता, ठीक है ना, क्या बकवास है ये सब, ये ऐसा क्या हो, मतलब कितना अजीब है सब, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें होती है रूढ़िवादिता, स्टीरियोटाइप्स, ठीक है। तो इनको फॉलो नहीं करना है। अगर आपको रोना आता है और आप बॉयज हैं तो it's okay, you are human being, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आप रो सकते, क्लियर। और रो के चुप भी होना है, रोते ही नहीं रहना है, आगे भी बढ़ना होता है लाइफ में, ठीक है, आगे की प्रॉब्लम्स भी देखनी है, एक प्रॉब्लम पे रोने बैठ जाएंगे तो होगा क्या, डन। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये होती है रूढ़िवादिता। तो इसका जो है ये आपको बता रहा है, रिफ्लेक्ट कर रहा है जेंडर स्टीरियोटाइप को। डेफिनेटली इसमें पिता बोल रहे हैं कि लड़के जो है लड़कियों की तरह रोते नहीं है, ठीक है, क्लियरली मेंशन कर रखा है कि जेंडर बायस हो रहा है, ठीक है। तो इसका आंसर तो यही हो जाएगा, क्लियर, रिफ्लेक्ट जेंडर स्टीरियोटाइप। लेकिन तीन, तीन ऑप्शन भी आपको पता होना चाहिए कि वो क्या दे रखे हैं। पहले ऑप्शन दे रखा है चैलेंजेस जेंडर स्टीरियोटाइप, मतलब लैंगिक रूढ़िवादिता को चुनौती देता है, तो ऐसा कुछ नहीं है, वो लैंगिक रूढ़िवादिता को चुनौती नहीं दे रहे, वो बढ़ावा दे रहे हैं, ठीक है। दूसरा है रिड्यूस जेंडर बायस, बिल्कुल नहीं, कहाँ कर रहे हैं, जेंडर बायस को रिड्यूस नहीं कर रहा है, बिल्कुल नहीं कर रहा है, ठीक है। Promote gender equality, gender equality की तो बात ही नहीं हो रही ना, तो ये तीन आंसर तो हो नहीं सकते, पहला वाला आंसर सही, डन, आई होप समझ आया। चलते हैं नंबर टू के तरफ। नंबर टू है इन अ प्रोग्रेसिव क्लासरूम, अगर कोई क्लासरूम है बच्चे का, ठीक है, प्रगतिशील है, मतलब वहां पे प्रगति की बात हो रही, प्रगतिशील है, प्रोग्रेसिव है, मतलब जितना भी सीख रहा है उससे बच्चा प्रोग्रेस करेगा, तो उसका माहौल कैसा होना चाहिए। आप इसको पढ़िए दो मिनट और आपके हिसाब से आंसर कीजिए कि आपके हिसाब से इसका आंसर क्या होगा। नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा आंसर इसका क्या होगा।
क्या क्या है देखें, a teacher should follow fixed curriculum. एक शिक्षक को फिक्स्ड करिकुलम फॉलो करना चाहिए, मतलब स्ट्रिक्ट होना चाहिए कि भाई ये वाला है, इस टाइम पे ये काम होगा, इस टाइम पे खाना है, इस टाइम पे उठना है, इस टाइम पे बैठना है, इस टाइम पे मैथ्स होगी, इस टाइम पे, इस टाइम पे ईवीएस होगी, इस टाइम पे ये होगा, इस टाइम पे ये होगा, फिक्स है, बिल्कुल भी रि-, अ, वो कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं, रिजिड है, ठीक है, क्लियर। मतलब कि जो बोल दिया सो बोल दिया, निश्चित करिकुलम, फिक्स करिकुलम को ही फॉलो करना है, ठीक है। अगर प्रगति करना चाहते हैं तो फिक्स्ड करिकुलम, अ, जरूरी है, number one. Number two, the emphasis should be on competition among student. विद्यार्थियों में प्रतिस्पर्धा पर बल देना चाहिए, ठीक है। मतलब बच्चों को सिखाए कि आपस में कंपटीशन करो कि तू इससे ज़्यादा, तू इससे ज़्यादा, इससे ज़्यादा, इससे ज़्यादा, मतलब कैसा कंपटीशन, कुछ भी कंपटीशन कराओ, बच्चों के अंदर ये भावना डालो कि आपको आप, आप ऊंचे हो बाकी नीचे, इनसे आगे बढ़ना है, इनसे आगे बढ़ना है, रेस में लग जाओ कुल मिला करके। रेस में लगने का ही मतलब होता है कंपटीशन, मतलब कि रेस में पार्ट लेना, कि इससे आगे दौड़ना है, इससे आगे बढ़ना है, इससे आगे, इससे आगे, इससे आगे, ठीक है। तो क्या कंपटीशन पे बहुत ज़्यादा उस लेवल पे फोर्स होना चाहिए किसी अच्छे क्लासरूम में, सोचिए आप। अगली बात है, ample opportunities should be provided for construction of knowledge. मतलब क्या, ज्ञान की संरचना के लिए प्रचुर मौके प्रदान करना, मतलब जो आपके पास में नॉलेज है, जो बच्चों को नॉलेज दे रहे हैं हम लोग, उसके लिए आप बच्चे में क्या होना, मौके होना, है ना, ज्ञान की संरचना के लिए, मतलब ज्ञान को स्ट्रक्चर किया जा सके, नॉलेज को स्ट्रक्चर किया जाए, नॉलेज को पूरे प्रॉपर तरीके से समझा जा सके, उसके लिए बच्चों को बहुत सारे मौके देना। बच्चों को रिजिड नहीं करना है कि बेटा आप इसी तरह से आएगा। आपकी क्लास में बहुत सारे बच्चे हैं, ठीक है, हर एक बच्चा एक ही तरीके से नहीं सीखता है, हर एक बच्चा दूसरे बच्चे से अलग है, ठीक है। तो जो बच्चा जिस तरीके से सीखता है उसको उसी तरीके से सीखने पर बल देना चाहिए, ठीक है। अगर एक बच्चे का आईक्यू बहुत तेज है तो अगर वो मैथ को बहुत जल्दी समझ रहा है तो आपका उसका स्ट्रक्चर उस हिसाब से होना चाहिए, जो बोर्ड पे पढ़ा दिया, जो सिखा दिया, उसको ग्रैब कर ले। लेकिन उस बच्चे के बारे में भी आपको संरचनात्मक पे अपनाना पड़ेगा, नए तरीके से सिखाना पड़ेगा। जो जिस बच्चे का आईक्यू उतना अच्छा नहीं, उसको अलग तरीके से डील करना होगा, इसको अलग तरीके से डील करना, ताकि सब बच्चों को साथ में लेके आगे बढ़ा जा सके, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Student should be labelled on basis of their academic score, मतलब विद्यार्थी को उनके अकादमिक अंकों के आधार पर नामांकित करना चाहिए। मतलब जिस बच्चे के परसेंटेज बहुत अच्छे हैं उसको आ, आ, क्या कर देना, अलग कर देना, और जो कमजोर बच्चे उनको अलग कर देना। तो कुल मिला के क्या करना, बायसनेस आ जाना, ठीक है। किसके आधार पे आपने उसको लेबल किया हुआ है, स्कोर्स के आधार पे, मार्क के आधार पे, जो ये जो कि बहुत गलत तरीका है ना। स्कोर्स के आधार पे आप किसी भी बच्चे के इंटेलेक्चुअल लेवल को, उसके पर्सनैलिटी को जज नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसका सबसे सूटेबल आंसर होगा आपका, बताइए आपके हिसाब से क्या है। अगर आप सबने इसका आंसर सी सोचा है तो आप लोग बिल्कुल सही है।
ठीक है, ज्ञान की संरचना के लिए उनको प्रचुर मौके मिलना चाहिए। डन। बाकी सब में नेगेटिविटी बात है। तीसरे नंबर पे हम क्वेश्चन को पढ़ने वाले हैं, वो क्वेश्चन है आपका, After observing that students are struggling to process further on an ongoing activity, a teacher decide to provide cues and hints in form of what, why, how. According to Lev Vygotsky theory, this strategy of teacher will. ठीक है, एक गतिविधि के दौरान छात्रों को संघर्ष करते देख एक अध्यापिका ने बच्चों को संकेत और इशारे दिए, जैसे क्या, क्यों, कैसे प्रदान करने का फैसला लेती है। लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार अध्यापिका की यह योजना है। ठीक है, तो यहाँ पे जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है वो लेव वाइगोत्स्की की थ्योरी का क्वेश्चन है, और लेव वाइगोत्स्की जो है उनकी थ्योरी मोस्ट इम्पोर्टेंट थ्योरी है आपके सिलेबस की। मैं इसके ऊपर बहुत जल्दी एक अच्छा सा वीडियो लेक्चर लेके आऊँगी ताकि आपको इस थ्योरी को अच्छे से समझा जा सके। अभी अगर आपने पहले से पढ़ रखा हो ये, तो इसके आधार पे थोड़ा सा आंसर करने की कोशिश कीजिए, दो मिनट सोचिए और मुझे इसका आंसर कीजिए। क्या इसका आंसर क्या होगा बताइए, बताइए इसका आंसर क्या होगा। चलिए हम लोग साथ में करते हैं। क्या demonstrative, sorry demotivate the children to learn, मतलब अध्यापिका ऐसा करके डिमोटिवेट कर रही है बच्चों को, ठीक है। एक्ट एज अ स्केफोल्ड, ठीक है, एक स्केफोल्ड की तरह काम कर रही है, मतलब अधिगम के लिए आधारभूत संरचना प्रोवाइड कर रही है। Cause with withdrawal tendency among student, मतलब छात्रों में प्रत्याहार या निकास की प्रवृत्ति पैदा करेगी, ठीक है, मतलब कि बच्चों को इस तरह प्रमोट करेगी कि वो विड्रॉल कर ले, वो सीखे ही नहीं, ठीक है। Be meaningless in process of learning, मतलब कि अधिगम की प्रक्रिया को अर्थहीन बना रही है ये सब करके, ठीक है। तो बताइए आपके हिसाब से इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। अगर आपने लेव वाइगोत्स्की की थ्योरी पढ़ी होगी तो उसमें थोड़ा सा मैं आपको वो थ्योरी बताती हूँ। वाइगोत्स्की बात करते हैं स्केफोल्डिंग की, है ना। स्केफोल्डिंग मतलब कि आधारभूत संरचना के लिए जो, अ, जो उसको आधारभूत मदद दी जाती है ना, स्केफोल्डिंग दी जाती है, क्लियर, जिसके थ्रू वो क्या करता है, बच्चा अच्छे से सीख सकता है, है ना। मचान बोलते हैं इसको हिंदी में, लेकिन काम क्या होता है कि बच्चे को टेम्पररी सहायता दी जाती है जिससे बच्चा क्या कर सके, चीज़ों को अच्छी तरीके से सीख सके ज़्यादा आगे लेवल पे, ठीक है। देखो एक बच्चे का अपना लेवल है, लाइक अगर बच्चा ए बी सी डी जाता है, ठीक है, और अगर उसको एक टीचर मिल गई तो उसके बाद वो सेंटेंस बनाना, स्ट्रक्चर बनाना सेंटेंस का सीख जाता है। तो उसका इसके लिए बोलेंगे कि बच्चे के लिए टीचर ने किसका काम करा, उसको सिखाने का काम जो हुआ वो हो गया स्केफोल्डिंग। मतलब क्या करता है बच्चा, अगर जैसे एक फादर है, ठीक है, वो अपने बच्चे को क्या सिखा रहे हैं, साइकिल सिखा रहे हैं, ठीक है।
क्या सिखा रहे हैं? साइकिल। अब साइकिल पे बैठना बच्चे को पहले से आता है, ठीक है, कि बच्चे को बैठना आता है साइकिल पर, ठीक है, लेकिन चलाना नहीं आता है। तो उसके फादर क्या करते हैं, उसको पीछे से थोड़ा सा पकड़ते हैं, उसको हेल्प देते हैं ताकि बच्चा क्या करे, साइकिल चलाना सीख जाए, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ पे याद रखना है कि वाइगोत्स्की ने तीन चीज़ों की बात की, एक तो जेडपीडी की बात की और एक बात की उन्होंने स्केफोल्डिंग की और एक बात की उन्होंने, याद रखिएगा, जेड फोल्डिंग, जेडपीडी, स्केफोल्डिंग और एक कर एमकेओ की। जब मैं इसको थ्योरी को आपको अलग से पढ़ाऊंगी तो आप लोगों को ध्यान रहेगा। अच्छा, ये सब है क्या, शॉर्ट में बताती हूँ, ध्यान रखिएगा। जेडपीडी होता है जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, मतलब कि संभावित विकास का क्षेत्र, जिसपे बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा, कितना बच्चा अधिक से अधिक सीख सकता है, वो वाला एरिया जो है वो होता है जेडपीडी, ठीक है। अधिकतम बच्चा कितना सीख सकता है। दूसरे नंबर पे आता है स्केफोल्डिंग, ठीक है। स्केफोल्डिंग मतलब कि जैसे बच्चे को पिता क्या सिखा रहा है, साइकिल सिखा रहा है, तो साइकिल पे बैठना बच्चे को आता है, वो हो गया, ठीक है, उसका आधारभूत उसको पता है कि हाँ ठीक है बैठते हैं ऐसे, लेकिन चलाना नहीं आता है, तो फादर उसको हेल्प कर रहे हैं किस लिए, चलाने में, ताकि बच्चा साइकिल सीख सके, ठीक है। तो ब-, जो फादर के द्वारा बच्चे को मदद दी जा रही है वो होती है स्केफोल्डिंग। तो स्केफोल्डिंग होता है टेम्पररी सहायता देना, ठीक है, कुछ समय के लिए किसी को सहायता देना ताकि वो चीज़ अच्छे से सीख सके, उसको बोलते हैं Z folding, scaffolding sorry, clear. उसके बाद में आता है एमकेओ। एमकेओ का मतलब क्या होता है आपका, more knowledgeable others, more knowledge others, ठीक है। जैसे फादर को पहले से साइकिल आती है, ठीक है, वो व्यक्ति या वो इंसान, ठीक है, जो बच्चे से ज्यादा जानता है और जिसकी मदद से, जिसके स्केफोल्डिंग के थ्रू बच्चा अपने जेड पीडी तक पहुंच जाता है, मतलब ज्यादा से ज्यादा सीख जाता है, ठीक है। तो वो पर्सन, चाहे वो टीचर हो, जैसे इस बच्चे के केस में जो साइकिल सीख रहा है उसके केस में उसके फादर हो गए M K O, more knowledge others, जिसको उससे ज्यादा पता हो, ठीक है। बात समझ आई? तो ये वाइगोत्स्की ने ये थ्योरी दी थी, इसके अकॉर्डिंग जो टीचर है वो उनके हिंट्स दे रही है, मतलब कि कुछ मदद करने की कोशिश कर रही है ताकि जो बच्चा है वो और अच्छे से बात कर सके और अच्छे से सिखा सके। तो इसका आंसर क्या होगा आपका, बी आंसर हो जाएगा इसका। क्या आंसर हो जाएगा, बी, ठीक है। I hope आप लोगों को मेरी ये बात समझ आ गई हो। डन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। Which of the following is correct in the context of social, socialization of children? जब बच्चों का सोशलाइजेशन होता है, समाजीकरण होता है, तो समाजीकरण की प्रक्रिया के हिसाब से इनमें से कौन सी बात सही है बच्चे के संदर्भ में, ठीक है। पढ़ते हैं थोड़ा सा। सोशलाइजेशन आपको पता होगा कि जब बच्चा दुनिया से इंटरेक्ट करना सीखता है, ठीक है, तो वो सबसे पहले किससे इंटरेक्ट करता है बताइए। जब एक छोटा सा बच्चा है वो सबसे पहले दुनिया में किससे उसका इंट्रोडक्शन होता है, उसके पेरेंट्स से, ठीक है, उसकी फैमिली से, फिर स्कूल जाता है, दोस्तों से होता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये बात ध्यान में रखिएगा और इसका आंसर कीजिए। आपको एक मिनट का टाइम दे रही हूँ मैं। क्वेश्चन पढ़िए और आंसर कीजिए इसका।
Which of the following, अच्छा पहला हो गया school is a secondary socialization agent and family is the primary socialization. क्या मतलब, जो विद्यालय है वो समाजीकरण का एक द्वितीय कारक है और परिवार समाजीकरण का प्राथमिक कारक है, पहला ऑप्शन। दूसरा option, school is a primary socialization and peers are secondary socialization. मतलब हिंदी में बात करें तो विद्यालय समाजीकरण का प्राथमिक कारक है और समकक्षी मतलब जो बच्चे के दोस्त हैं वो समाजीकरण का द्वितीयक कारक है, ठीक है, ये दूसरा ऑप्शन है। तीसरा और चौथा ऑप्शन भी देखते हैं, ठीक है, peers are primary socialization agent and family is secondary, ठीक है, फैमिली सेकेंडरी यहाँ पे ये बता रहा है। चौथे में family and mass media both are secondary socialization है। जो फैमिली है मतलब जो परिवार है और जो सोशल, अ, सोशल मीडिया है, ठीक है, मीडिया दोनों ही सेकेंडरी है, ठीक है। सोचिए इसका आंसर क्या होगा, याद रखिएगा किसी भी बच्चे के लिए उसका परिवार, उसके माता पिता पहले नंबर पे आते हैं समाजीकरण की प्रक्रिया में, ठीक है, क्लियर। और समाजीकरण की सोशलाइजेशन की सबसे ज्यादा सोशियो कल्चर थ्योरी की बात किसने की थी, बताइए किसने की थी, लेव वाइगोत्स्की ने, ये बात याद रखिएगा। तो यहाँ से आप लोगों को ये बात ध्यान रखनी। आगे चलते हैं, इसका आंसर इस हिसाब से होगा कि स्कूल जो है, बच्चा स्कूल तो बाद में जाता है, पहले पेरेंट्स के संपर्क में आता है ना, तो स्कूल जो है वो सेकेंडरी होगा, ठीक है, और आपका जो फैमिली है वो प्राइमरी होगी, मतलब कि जो विद्यालय है वो द्वितीयक होगा और जो परिवार है वो प्राथमिक कारक होगा। आप लोगों को बात समझ आ गई होगी, I hope. अब आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है आपका theory of multiple intelligence emphasize. इस क्वेश्चन को पढ़ने से पहले अगर आपको थोड़ा बहुत, अ, पता है थ्योरी ऑफ मल्टीपल इंटेलिजेंस के बारे में तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि थ्योरी ऑफ मल्टीपल इंटेलिजेंस किसने दी है, किसके द्वारा दी गई है, ठीक है, बताइएगा सोच के। तो ये क्वेश्चन है कि जो थ्योरी ऑफ मल्टीपल इंटेलिजेंस है, बहुबुद्धि का जो सिद्धांत है वो किस चीज पे जोर देता है, ठीक है, बहुबुद्धि का सिद्धांत, ठीक है, सोचिए किसने दिया, क्लियर। तो मैं यहाँ पे आपकी, अ, हेल्प के लिए थोड़ा सा बता देती हूँ कि जो बहुबुद्धि का सिद्धांत है वो सिद्धांत दिया हॉवर्ड गार्डनर ने, ठीक है, जिसमें उन्होंने आठ अलग अलग तरह की इंटेलिजेंस बताई। उसमें उन्होंने एक बात ये भी बताई कि जो इंटेलिजेंस है उसका कोई निश्चित रूप नहीं है, कि मतलब कि जो बहुत अच्छे नंबर लाता है बस वही इंटेलिजेंट नहीं होता है, ठीक है। इसके अलावा उन्होंने इंटेलिजेंस के अलग-अलग आठ क्षेत्र बताए हैं, आठ फील्ड बताए हैं, ठीक है। उसमें क्या-क्या बताया, म्यूजिकल इंटेलिजेंस है ना, स्पोर्ट इंटेलिजेंस बताया उन्होंने, इंट्रापर्सनल इंटेलिजेंस बताया, इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस। तो जब हम हॉवर्ड गार्डनर की थ्योरी को पूरा अच्छे से पढ़ेंगे या फिर अगले PYQs में मैं ऐसा करूंगी कि साथ-साथ थ्योरी भी आपको पढ़ाती जाऊंगी ताकि आप लोगों को यहीं पे कॉन्सेप्ट क्लैरिटी होती जाए। डन। चलिए आगे बात करेंगे। तो याद रखिएगा कि इसमें जो बहुबुद्धि का सिद्धांत है उसमें क्या बताया उन्होंने, हम ऑप्शंस पढ़ेंगे इसके। पहला ऑप्शन वो बोल रहे हैं कि intelligence quotient IQ can be measured only by objective test, मतलब जो आपका बुद्धि लब्धि है वो केवल वस्तुनिष्ठ परीक्षणों के द्वारा ही मापा जा सकता है। Number two, intelligence in one domain ensure intelligence in all other domains, मतलब जो बुद्धि है एक आयाम में बुद्धिमत्ता अन्य सभी आयामों में बुद्धिमत्ता का निर्धारण करती है कि अगर आप एक में चीज में इंटेलिजेंस है तो दूसरी चीजों में भी वो इंटेलिजेंस उस पहले वाले इंटेलिजेंस पर डिपेंड करती है, निर्भर करती है, ठीक है। ऐसा तीसरा ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन बोल रहा है। तीसरा ऑप्शन है there are several forms of intelligence, मतलब बुद्धिमत्ता की विभिन्न दशाएं हैं। अगला है there are no individual differences in intelligence, बुद्धिमत्ता में कोई व्यक्तिगत विभिन्नताएं नहीं होती है, ठीक है। बताइए इसका आंसर क्या होगा। बिल्कुल, अगर आपने गार्डनर की थ्योरी पढ़ी है तो उस, उस थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या होगा कि इंटेलिजेंस के कोई एक डोमेन नहीं है, इंटेलिजेंस के बहुत सारे रूप है। तो उस हिसाब से इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, बताइए उस हिसाब से इसका आंसर क्या होगा। मैंने आपको थोड़ी सी हिंट पहले ही दे दी थी, उसके हिसाब से इसका आंसर होगा थर्ड वाला, ठीक है। मतलब there are several form of intelligence, जो हॉवर्ड गार्डनर ने, आप लिख लीजिएगा थोड़ा सा शॉर्ट में साइड में कि हॉवर्ड गार्डनर ने मल्टीपल इंटेलिजेंस मतलब बहुबुद्धि लब्धि का सिद्धांत दिया। उस सिद्धांत के अनुसार इंटेलिजेंस जो है, बुद्धिमत्ता जो है, उसके बहुत सारे प्रकार है। उसमें उन्होंने आठ प्रकार दिए और आठ प्रकार जब मैं इसकी थ्योरी लाऊंगी तो वहाँ पे हम इसको थोड़ी और अच्छे से डिटेल में डिस्कस करेंगे। I hope आपको यहाँ तक बात समझ आ गई। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन जो है आपका वो है, ये लॉरेंस कोलबर्ग थ्योरी के पे है। अगेन कोलबर्ग की थ्योरी जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट मोस्ट आईएमपी इसको बोल सकते हैं। यहाँ से एग्जाम में हर बार क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो इस थ्योरी को हमको क्या करना है, बहुत अच्छे से करना है। क्लियर? बताइए, अगर आपने कोलबर्ग की थ्योरी पहले से थोड़ी बहुत पढ़ रखी है तो बताइए, इसमें क्वेश्चन पूछ रखा है लॉरेंस कोलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार किसी कार्य को इसलिए करना क्योंकि दूसरे इसे स्वीकृति देते हैं, नैतिक विकास के चरण को दर्शाता है।
थोड़ा सा आपको कोलबर्ग के बारे में बता देती हूँ। जो कोलबर्ग है, कोलबर्ग ने मॉरल डेवलपमेंट की तीन स्टेजेस दी थी। कौन कौन सी दी थी? प्री कन्वेंशनल, कन्वेंशनल और पोस्ट कन्वेंशनल। उसमें उन्होंने बच्चे के अंदर मॉरल डेवलपमेंट किस तरह से होता है थ्रू आउट द लाइफ, उसके बारे में उन्होंने अच्छे से पूरा बताया है, ठीक है। उसी से बेस्ड ये क्वेश्चन है कि अगर बच्चा इसलिए कोई काम कर रहा है क्योंकि उसको स्वीकृति चाहिए लोगों से, लोग अच्छा बोलेंगे या बुरा बोलेंगे, उस हिसाब से अगर बच्चा चाहता है, काम करता है, तो वो कौन सी सिचुएशन होती है किसी भी चाइल्ड के मॉरल डेवलपमेंट में। तो ऑप्शन है pre conventional, conventional, post conventional और फॉर्मल कन्वेंशनल, ठीक है, इसके ऑप्शन है। तो आप लोगों का प्रथा पूर्व, प्रथागत, उत्तर प्रथागत और अमूर्त संक्रियात्मक क्या मतलब है सुनिएगा। आप जब बच्चा स्वीकृति के लिए कोई काम कर रहा है और अगर आपने ये थ्योरी पढ़ी होगी तो ये आता है बच्चे के कन्वेंशनल पीरियड में, गुड बॉय और गुड गर्ल, जो कि चौथी सॉरी तीसरी स्टेज है, ठीक है। तीसरी स्टेज में बच्चा जो है, अगर आप उसको बोलोगे कि गुड बॉय बहुत अच्छा काम किया, तो बच्चा वो बार बार करेगा, ठीक है। और आपने उसको बोल दिया बैड बॉय, अच्छे लोग काम नहीं करते, तो उस काम के लिए रुक जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे नैतिक विकास के सिद्धांत में तीसरी स्तर होता है गुड बॉय और गुड गर्ल, ठीक है, जो कि आपकी कन्वेंशनल स्टेज का पार्ट है। कौन से स्टेज का पार्ट है? कन्वेंशनल। अगेन कोलबर्ग की थ्योरी पे भी आपको वीडियो लेक्चर मिलेगा डीप में, अभी के लिए याद रखिएगा इसका आंसर क्या है, कन्वेंशनल पीरियड, मतलब कि प्रथागत अवस्था। आई होप यहाँ तक समझ आ गया होगा। आगे की बात करेंगे हम, अगेन वाइगोत्स्की पर क्वेश्चन आया है। देखिए ये तीन चार थ्योरी तो आप मान के चलिए यहाँ से क्वेश्चन भर भर के आते हैं। कौन कौन सा? वाइगोत्स्की, पियाजे, कोलबर्ग, ठीक है, और मल्टीपल इंटेलिजेंस का जो सिद्धांत है किसका, गार्डनर का। यहाँ से बहुत क्वेश्चन देखने को मिलते हैं और इन सबको हमें अच्छे से करना है। अगर आपने पहले से पढ़ रखा है तो इनको बहुत अच्छे से आपको रिवाइज करना है। डन। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं हम, इसके आगे हम लोग अच्छा एट्थ भी कर लेते हैं, तो दोनों क्वेश्चन देख लेते हैं। क्लियर। Lev Vygotsky social culture perspective of learning emphasize importance of in the learning process. जो आपका लेव वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य है, अधिगम प्रक्रिया में के महत्व पर जोर देता है। किसके महत्व पर जोर देता है वो हमको समझना है कि लेव वाइगोत्स्की ने जब बात की किसके विकास की बात की किसी बच्चे के, तो बात की हमेशा समाज के संदर्भ में, संस्कृति के संदर्भ में, सोशलाइजेशन के पर्सपेक्टिव में, ठीक है, कल्चर के पर्सपेक्टिव में। डन। तो आप सोचिए और इसका आंसर दीजिए, ठीक है। पहला ऑप्शन है कल्चर टूल्स, सांस्कृतिक उपकरण, एट्रीब्यूशन, मोटिवेशन और इक्विलिब्रेशन। बताइए क्या होगा इसका।
देखिए कल्चर टूल्स मतलब कि सांस्कृतिक चीज़ों को की इम्पोर्टेंस को लिया, संस्कृति क्या क्या होती है वो रोल प्ले करती है किसी बच्चे के विकास में, संज्ञानात्मक विकास में, ठीक है। तो आपका आंसर तो यही हो जाएगा कल्चर टूल्स, ठीक है, क्योंकि जब भी वाइगोत्स्की की बात होगी तो दो ही बात होगी मेनली, सोसाइटी की और कल्चर की। उन्होंने यही बताया कि बच्चा समाज से सीखता है, संस्कृति से सीखता है, आसपास के लोगों से सीखता है, ठीक है, बात समझ आई। तो यहाँ पे जो इसका आंसर होगा वो क्या होगा, कल्चर टूल, मतलब वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य अधिगम में सांस्कृतिक उपकरणों पे बल देता है, ठीक है, कल्चरल टूल्स पर देता है। अच्छा, बाकी की चीजें क्या है इसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा। एट्रीब्यूशन क्या होता है कि जब बच्चे के साथ कोई भी घटना होती है ना, उस घटना को वो जो कारण देता है। फॉर एग्जाम्पल अगर बच्चा एग्जाम में फेल हो गया, ठीक है, तो अब बच्चा अपने आप को क्या कारण दे रहा है उस चीज़ का। अगर बच्चा ये बोल रहा है कि मैं फेल हो गया क्योंकि टीचर ने अच्छा नहीं पढ़ाया, मैं फेल हो गया क्योंकि मेरा स्कूल अच्छा नहीं था, तो वो बच्चा जो अपने आप को रीजन दे रहा है ना, वो होता है उसका एट्रीब्यूशन, है ना, गुणारोपण। क्लियर, कारण देना किसी भी इवेंट का अपने आप को, वो होता है एट्रीब्यूशन, ठीक है। उसके बाद में आता है मोटिवेशन। मोटिवेशन क्या होता है, अभिप्रेरणा हिंदी में इसको बोलते हैं। किसी भी काम को करने के लिए जो एनर्जी एनफोर्समेंट की जरूरत होती है, ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जो आपके टारगेट को, गोल को अचीव करने में आपकी मदद करती है, वो होती है आपकी मोटिवेशन, ठीक है। अगला इक्विलिब्रेशन, ये वाला कॉन्सेप्ट आपको पियाजे ने दिया, पियाजे की थ्योरी का पार्ट है। इक्विलिब्रेशन का मतलब ये होता है, संतुलीकरण का मतलब ये, फॉर एग्जाम्पल आपने बचपन में ए बी सी डी सीखा, A for apple, B for ball, ठीक है, बात समझ आई, इस तरह से आपने ए बी सी डी को सीखा। अब कोई नया पर्सन आया, उसने बोला कि ये है ना, इस ए को ए नहीं बोलते हैं, इसको ए बोलते हैं और इसको बी बोलते हैं, ठीक है, मतलब उल्टा बोल दिया। आपने बचपन से क्या सीखा, ए और बी, के ए को सिंबल ये है और बी का सिंबल ये है, लेकिन कोई नया बंदा आया, नया पर्सन आया, उसने बोला कि नहीं इसको बी बोलते हैं, इसको ए बोलते हैं, ठीक है। तो पहले आपने क्या सीखा था कि ए और बी, ठीक है, इस तरीके से सीखा, ए फॉर एप्पल मतलब ए बी, लेकिन कोई नया आ रहा उल्टा बोल रहा, तो यहाँ पे जो आपका दिमाग में इक्विलिब्रेशन बना हुआ था, अगर मैं आपको बोलूँ कि ये ए है बी है, तो आपको समझ आ जाएगा कि हाँ, क्योंकि आपने भी ये सीखा हुआ है, हमारे दिमाग में इमेज भी यही है। तो पहले से सीखा हुआ जो है आपका, और वही बात दोबारा रिपीट हो रही है, कोई आपका सीखा हुआ ही वापस रिपीट कर रहा है, तो उसको बोलते हैं इक्विलिब्रेशन, ठीक है। लेकिन अगर कोई आपका सीखा हुआ है उसको चैलेंज करके कुछ नई बात बता रहा है, तो वहां पे होता है असंतुलन हो जाता है कि यार ये बोल मैंने कुछ और सीखा हुआ है, ये बोल कुछ और रहा है, ठीक है। तो इसकी ये वाली सिचुएशन होती है कि आपका संतुलन गड़बड़ा गया है, कोई किसका नॉलेज का, स्कीमास का, ठीक है। इसके बारे में डीप डाउन हम बाद में करेंगे, अभी के लिए इतना समझ लीजिए। इक्विलिब्रेशन जो हमारा सीखा हुआ है उसी के हिसाब से अगर हमारे पास इंफॉर्मेशन आ रही है सेम सेम, लाइक अगर मैंने आपको बोला जैसे आपने सीखा हुआ है कि जो है फॉर एग्जाम्पल जैसे आपने सीखा हुआ है कि इंडिया की कैपिटल दिल्ली है, ठीक है, और कहीं और पे आपने न्यूज़पेपर में भी देखा कि इंडिया की कैपिटल दिल्ली है, तो जो आपने सीखा हुआ है वही वहाँ पे लिखा हुआ है, तो अब आपका नॉलेज इक्विलिब्रेशन में, संतुलन में, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी कि हाँ चलो। लेकिन अगर वहाँ पे ये लिखा हुआ कि इंडिया की कैपिटल लेट्स सपोज कि चंडीगढ़ है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको गड़बड़ा जाएगा कि यार मैंने तो ये पढ़ा है, यहाँ पे ये है, ठीक है, तो इस तरह से ये संतुलन की अवस्था। लास्ट है, लास्ट क्वेश्चन और देखेंगे आज का। In theory of cognitive development Jean पियाजे explain cognitive structure in terms of, ठीक है, जो जीन पियाजे है, अभी मैंने आपको बताया कि हम, मैंने इक्विलिब्रेशन बताया ना कि हमारे दिमाग में पहले से कुछ नॉलेज होता है, ठीक है, कुछ स्ट्रक्चरल नॉलेज होता है जिसके बिहाफ पे हम नई इन्फॉर्मेशन के उसके अंदर डालते हैं, कुछ सांचे बने होते हैं हमारे दिमाग में। लाइक जैसे मैं अभी आपके सामने बोलूँ ट्राइंगल, तो आपके सामने एक ट्राइंगल बन जाएगा। मैं आपके सामने बोलूँ सर्कल, तो आपके दिमाग में सर्कल की क्या इमेज होगी, ये ट्राइंगल, ठीक है, ये सर्कल है, ठीक है, ये स्क्वायर है, ठीक है, तो ये इस तरह की आपके दिमाग में इमेज बनी हुई है पहले से, ठीक है। तो जो इमेज आपने फर्स्ट टाइम सीखी किसी नॉलेज को एक्विजिशन करने के लिए, वो इमेज जो है, वो जो नॉलेज है वो आपके दिमाग में काम करता है स्कीमा की तरह, ठीक है, उसको हिंदी में बोलते हैं मनोबंध, ठीक है। किसने बताई ये भाषा हमको? पियाजे ने बताई, ठीक है। तो according to this question Jean पियाजे अपने संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत में संज्ञानात्मक संरचनाओं को किस रूप में वर्णित करते हैं, तो उसका आंसर होगा मनोबंध, ठीक है। मैंने इसका आंसर पहले ही बता दिया क्योंकि इससे संबंधित ही था, इसलिए मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब बाकी का देख लेते हैं, साइकोलॉजिकल टूल्स की किसी ने भी बात नहीं की, ठीक है, साइकोलॉजिकल टूल नाम की कोई चीज नहीं होती है। स्टिमुलाइज रिस्पॉन्स एसोसिएशन की बात, उद्दीपक अनुक्रिया संबंध की बात पियाजे ने नहीं की है, स्किनर ने कही है, ठीक है, क्लियर। उसके बाद में जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट की बात, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट की बात वाइगोत्स्की ने की, ठीक है। आई होप आप लोगों को मेरी बात समझ आई होगी और आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। इसके आगे की सीरीज बिल्कुल इसी तरह से कंटिन्यू रहेगी। इसके अलावा आप क्या नया चेंज इसमें देखना चाहते हैं, मैं आपको और किस तरह से हेल्प कर सकती हूँ, प्लीज़ बताइएगा, ताकि आपकी ctet की जर्नी को ईजी किया जा सके। तब तक के लिए मेहनत कीजिए, लगे रहिए, कुछ परेशानी हो तो शेयर कीजिए ताकि उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन किया जाए। आई होप आप सब बने रहेंगे। तब तक के लिए keep watching, keep learning. Thank you so much watching.